लाल बालू को लेकर हुई मारपीट में 33 नामजदों के विरुध हुआ एफायार दर्ज बढ़हरा प्रखंद अंतरगत एकवनास सिरसिया गाव इस्थित गंगा घाट पर लाल बालू को लेकर हुई मारपीट में 33 लोगों के विरुध नामचद एफायार तरज किया गया उनकी गिरफतारी हेतू छापे मारी की जा रही है बताया जाता है कि एकवनास सिरसिया गंगा घाट पर बालू तसकरो द्वारा अवैद वसूली करने वालों के स्ताथ जमकर मारपीट की गई जिसमें दो लोग बुरी तरह से घायल हो गये बढहरा थाना प्रभारी जैन प्रकाश ने बताया कि गंगा घाट पर मारपीट के साथ फाइरिंग की भी बात सामने आई थी घटना स्थल पर पहुँचने से पहले दोनों पक्षों के लोग वहां से फरार हो गये थे दो घायल लोगों को इलाज हेतू अस्पताल ले जाए गया इस घटना को लेकर बढहरा थाना प्रभारी जैन प्रकाश ने अपने बयान पर लाला के टोला एकाउना एवं केशोपूर के 33 लोगों के विरुद्ध नाम जट एफायार दर्च किया है जिसमें अभिराम सिंग, लबकुछ दिंग, शेखर राय, ढेला राय, पप्पू राय, अखिरेश राय, इंदल यादव, सहित अन्य आरोपी हैं जिनके गिरफदारी है तू छापे मारी की जा रही है भोजपूर नेउस के लिए बढ़ारा से विजय कुमार पांटे की रिपोर्ट इस खबर को अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी को दबाईए फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को फालो लाइक और वीडियो को शेर कीजे और भोजपूर चिले के तमाम खबरों को सबसे पहले अपने फोन पर पाने के लिए प्ले स्टोर से भोजपूर न्यूज अप को इंस्टॉल कीजे